आज हम पनीर बनाने जा रहे हैं आपको आप लोगों उनकी मशाला एक बच्चे करवा देते हैं मुंफाली की शिखी हुए दाना है चिलका निकला हुआ पियाज है टमाटर है और लशून है हरी मेच है और आतरक है और यह मोटर है मोटर पनीर बनने वाले है और यह पनीर है, पनीर को पीस करके काट लिए है, और इसको फ्राइ करेंगे, इसको तेल में पहले फ्राइ करके, फिर इसको ठंडा पानी में उसको डाल देंगे, तो उसमें क्या होता है, पनीर स्पॉंजी हो जाता है, और शाथ साथ में उसमें एक्स्ट्रा जो ओल है, वो उसके बाद ये टमाटर और ओनियन और ये जो लशुन है इसको भी तेल में भूंज लेंगे भूंजने की बाद सौब मसाला को एक साथ पीशेंगे इसमें जो मसाला है खाड़ा मसाला है इसमें हम खाड़ा मसाला प्रेफर करते हैं इसमें धोड़ा इलाची, छोटा इलाची, लॉंग, दार्चिनी, शाजीरे, शामोरीज, गोल्मोरीज, जायफल, जायपत्ती, शादा जीरे, और खड़ा जीरे, शादा जीरे है और जो शाजीरे है और शादा जीरे है नॉर्मल जीरे है और धनिया है इतना इंग्रेडिंस है इसको शॉब मिक्सी में पीछना है लेकिन उसके पहले टमाटर और प्याज को हम फ्राइ कर लेंगे शाबुत के शाबुत और उसके साद लशुन को भी फिर ए शॉब को एक साद मिक्सी में पीछेंगे पनीड को फ्राई कर लिये है और शाथ में टामाटर को भी फ्राई कर लिये लेश्टिन को और हरिमिज को और प्याज को ondata hai aap अब जो घड़े मसाला है इसके साथ खस-खस मतलब पोश तो थोड़ा साइट कर शकते हैं आपको ग्रेवी को और थिक बनाना है तो थोड़ा इसके साथ खस-खस एक कर सकते हैं अदर्वाइस इसमें इस बार इसको शॉब मुशाला को मिक्सी में राइंट कर लेंगे इसमें खड़ा जीरे और हल्का सा हिंग डाल दिये है फेम को कम कर दिये इसी हुई सब मसाला को डाल दिये है इसको थोड़ा सा भूंचने देंगे इसकी फेम थुड़ा कम कर देंगे इसके उपर नमक लाल मीच खल्दी इस पाउड़ा डाल देंगे जीरा और धनिया पाउड़ा डालने की जरूरत नहीं है गरम मसाला भी शॉब मसाला इसमें डाला हुआ है और हलका रतन जोद पी डाला हुआ है काले के लिए झाला हुआ है काले की बाला हुआ है कि में काला हुआ है झाला रह टका तो जाँ है नचे लाल मिर्द तो इसमें लाल मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, खल्दी पाउडर, नमक इसको एड़ कर दिये हैं कैं में ने तुर्ण फाउडर क्पाउक जा-पांच, इसमें थोड़ा पानी एड़ कर देंगे जो मिक्सीम में जो अचानी पीसे थे हूड़ाख पानी के तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके उस पानी को एड़ करते रहेंगे और उसकी साथ साथ ये मुंफली और पनीर को एड़ कर देने से हमारा मॉटर पनीर बनके तयार हो जाएंगे मॉटर को एड़ करेंगे मॉटर को एड़ करेंगे क्योंकि मॉटर उबलने में थुड़ा सा टाइम लगेगा पनीर तो हम लोगो पाइक करा हुआ है पनीर को थुड़ी देन में एड़ करते हैं फ्लेम को कम रखते विए अल्मोस्ट क्रेवी बन गया इसके बाद पनीर को एड़ करके थुड़ी दे कोवर कर देंगे अब ही मॉटर पनीर बनके तयार हो गया इसमें एक चम्मच भी है उपसे डाल देंगे बनके हमारे मटर पनीर बस साप करना बचा है झाल झाल झाल